इंडिया एंड वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो फर्स्ट वनडे इंटरनेशनल मुकाबला आज शाम को सात बजे से खेला जाएगा, कहाँ पे? Queen's Park Oval, Port of Spain, Trinidad में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एंड एनालिसिस करेंगे इसी मैच के बारे में। बाकी इस मैच का फाइनल अपडेट आपको मिलेगा हमारे Telegram चैनल पे, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाएंगे ना, एकदम ऊपर वाला जो पिन्ड कमेंट होगा वहाँ पे आपको मिलेगा। उस लिंक से डायरेक्टली आप हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं। बाकी बात कर लेंगे थोड़ा सा वेन्यू स्टैट्स के बारे में। तो इस वेन्यू पे आज तक चौंसठ वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले जा चुके हैं। एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट रहा है 217 का, बैटिंग सेकंड करते हुए एवरेज स्कोर रहा है 177 का, ठीक है। हाईएस्ट टोटल 413 फॉर 5 जो कि इंडिया ने ही बनाया था 2007 में बरमूडा के अगेंस्ट, ठीक है। अब बैटिंग फर्स्ट करते हुए इस वेन्यू पे 30 मैचेस जीते गए हैं और बैटिंग सेकंड करते हुए चौंसठ में से 34 मैचेस जीते गए हैं। तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है बैटिंग फर्स्ट हो या फिर बैटिंग सेकंड हो, ठीक है। अब इन दोनों टीम्स का इस वेन्यू पे परफॉर्मेंस देखेंगे। देखिए, वेस्ट इंडीज़ इस वेन्यू पे 52 मैचेस खेले हैं वनडे इंटरनेशनल का, जहां पे 27 मैचेस जीते हैं तो 25 मैचेस हारे भी हैं, ठीक है। India on the other hand 20 matches इस वेन्यू पे खेल चुके हैं ओडीआई का, 11 जीते हैं और 9 हारे हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखेंगे इस वेन्यू पे जब जब ओडीआई मैचेस होते हैं कौन से कौन से प्लेयर दोनों टीम से अच्छा परफॉर्म करते हैं। वेस्ट इंडीज़ का जो करंट स्क्वाड है ना, उसमें से शाई होप का रिकॉर्ड इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा है ओडीआई मैचेस में, जो कि तीन इनिंग में बैटिंग किए हैं, 110 रन किए हैं 36 के एवरेज से, ठीक है। बाकी और किसी का खास रिकॉर्ड नहीं है जो कि करंट स्क्वाड उन्होंने अनाउंस किया है इंडिया के अगेंस्ट, ठीक है। बाकी इंडिया के तरफ से नाइन इनिंग में 342 रन्स कर चुके हैं शिखर धवन, एवरेज है 38 का। श्रेयस अय्यर दो इनिंग में 136 रन्स कर चुके हैं इस वेन्यू पे, 68 का एवरेज रखते हैं, मतलब वेन्यू पे तगड़ा रिकॉर्ड है श्रेयस अय्यर का। ravindra jadeja जो कि नहीं खेलेंगे, पाँच इनिंग में 10 विकेट निकाल चुके हैं, बट ये अवेलेबल नहीं है, ठीक है। अच्छा, चलिए अब देख लेते हैं कुछ रीसेंट मैचेस जो कि इस वेन्यू पे खेले गए हैं वनडे इंटरनेशनल का, ताकि पता चले कौन से रेंज में स्कोर बने हैं लेटली, एंड उसी के साथ साथ चेज हुआ है कि नहीं हुआ है, पेसर्स ने ज़्यादा डोमिनेट किए हैं या स्पिनर्स। देखिए, फोर्टीन अगस्त 2019 को एक मैच खेला गया, 244 7 एंड 256 फॉर 4, इंडिया जीता था चेस करते हुए, ठीक है। पेसर्स 6 विकेट, स्पिनर्स 4 विकेट। उसके पहले इलेवेंथ अगस्त 2019 को मैच खेला गया था, इंडिया बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता था, पेसर्स 12 विकेट तो स्पिनर को सिर्फ 4 विकेट मिला था, उसमें से सेकेंड इनिंग में 3 विकेट मिला था, ठीक है।
अब ट्वेंटी फिफ्थ जून 2017 को एक मैच खेला गया था, again India and West Indies के बीच में ही। यहाँ पे भी इंडिया बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता था। पेसर्स छः विकेट, स्पिनर्स पाँच विकेट, चेज नहीं हुआ था, ठीक है। उसके पहले श्रीलंका एंड इंडिया के बीच में मैच हुआ, यहाँ पे इंडिया तो जीता बट सिर्फ एक विकेट से जीता। सेकेंड इनिंग में काफ़ी ज़्यादा विकेट्स गिरे थे, पेसर्स नौ विकेट निकाले थे तो स्पिनर्स दस विकेट निकाले थे इस मैच में, क्योंकि श्रीलंका एंड इंडिया के पास काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी के स्पिनर हैं, आपको भी पता है, ठीक है। उसके पहले नाइन्थ जुलाई 2013 को एक मैच खेला गया, again India and Sri Lanka. India ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता। देखिए टारगेट चेज नहीं हुआ, पेसर्स आठ विकेट, स्पिनर्स पाँच विकेट। उसके पहले भी देखेंगे ना तो श्रीलंका यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते हैं, हालांकि डीएलएस लगा था बट फिर भी बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम को थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिला है। पेसर्स सोलह विकेट निकाले हैं तो स्पिनर को एक विकेट मिला था। उसके पहले भी देखेंगे इंडिया यहाँ पे 102 रन से डीएलएस मेथड के चलते जीते हैं, पेसर्स को तेरह विकेट तो स्पिनर को तीन विकेट मिले हैं। तो लास्ट सात जो ओडीआई मैचेस इस वेन्यू पे खेले गए हैं ना, वहाँ पे पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में 31 विकेट्स मिले हैं तो स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में 14 विकेट्स मिले हैं। वही पेसर को सेकेंड इनिंग में 41 विकेट्स मिले हैं, फर्स्ट इनिंग से भी ज़्यादा सेकेंड इनिंग में पेसर्स को विकेट मिले हैं एंड स्पिनर्स को भी फर्स्ट इनिंग के मुकाबले सेकेंड इनिंग में ज़्यादा विकेट्स मिले हैं। तो ये गलती आज आपको बिल्कुल नहीं करना है कि फर्स्ट इनिंग वाले जो बॉलर है उनको ही ट्राई कर लेना है, सेकेंड इनिंग के बॉलर्स नहीं लेना है, ठीक है। बट सेकेंड इनिंग के बॉलर्स को भी आप अपने टीम में बिल्कुल रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे चेस करना उतना आसान नहीं होता है अगर एक अच्छा भला टारगेट फर्स्ट इनिंग में टीम स्कोर कर दे तो, ठीक है। उससे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा ना, यहाँ पे जाएंगे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक्स देखने को मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा इन ओरिजिनल लिंक्स पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे साथ हमारे टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम चैनल पे जुड़ जाएं, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट एंड बाकी जितने भी domestic men's, women's and international matches शुरू होने वाले हैं उनके फाइनल अपडेट्स वहीं पे आते हैं। तो kindly Telegram and Instagram channel पे जुड़ ज़रूर जाइएगा। दोस्तों अगर आप अच्छे से देखेंगे ना तो इस वेन्यू पे आज कोई भी बारिश का चांसेस नहीं है, मतलब लगभग आप हंड्रेड ओवर्स का फुल एक बेहतरीन मैच एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख ही सकते हैं ये Queen's Park Oval, Trinidad and Tobago, Port of Spain का मैंने वेदर निकाला है आज का। थर्सडे के दिन ज़्यादा रेन के चांसेस है नहीं, ठीक है।
वहीं बात कर लेंगे वेन्यू के बारे में, तो वेन्यू आपको कुछ ऐसा दिखेगा जैसे कि आप देख ही सकते हैं, ठीक ठाक बड़ा ग्राउंड है, स्पिनर्स काफ़ी अच्छे गेम में आ सकते हैं ग्राउंड डायमेंशन के हिसाब से। हालांकि थोड़ा सा ब्राउनिश पिच ना आपको देखने को मिल सकता है, उसमें से एक ग्रीन टच पिच के ऊपर होगा जिसमें से पेसर्स को भी हेल्प मिलेगा। तो शुरुआत में पेसर्स के लिए काफ़ी अच्छा मदद है। एंड जो आ, क्या बोलते हैं उसको, डेथ ओवर्स में जो पेसर्स डालेंगे उनको काफ़ी अच्छा विकेट मिलेंगे। बाकी सेकेंड इनिंग वाले स्पिनर्स के ऊपर आपको स्पेशल अटेंशन देना है क्योंकि पिच आप देख ही सकते हैं थोड़ा सा ब्राउनिश नेचर का है, ठीक है। अच्छा, हेड टू हेड मैचेस के बारे में बात करेंगे। इन दोनों टीम्स के बीच में आज तक 132 ओडीआई मैचेस खेले जा चुके हैं, जहां पे इंडिया 67 मैचेस जीते हैं तो वेस्ट इंडीज़ 63 मैचेस जीते हैं, ठीक है। लास्ट पांच matches India clear cut dominate किया है रीसेंट फॉर्म के चलते। इस वेन्यू पे भी इन दोनों टीम्स के बीच में 15 ओडीआई मैचेस खेले जा चुके हैं। आठ बार इंडिया जीते हैं तो सात बार वेस्ट इंडीज़ जीते हैं दोस्त। तो काफ़ी अच्छा फाइट आपको देखने को मिल सकता है। वैसे भी इंडिया के कुछ टॉप प्लेयर्स नहीं खेल रहे हैं, तो अगर वेस्ट इंडीज़ थोड़ा सा भी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं ना तो एक अच्छा फाइट आपको देखने को मिल सकता है। हालांकि recent head to head matches उठा के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कौन से कौन से player recently head to head matches में बेहतर परफॉर्मेंस किए हैं। जैसे कि ये मैच 11 फरवरी 2022 मतलब इसी साल को खेला गया था। 265 पे all out India batting first करते हुए किए थे एंड 169 पे वेस्ट इंडीज़ को ऑल आउट कर दिए थे। Shreyas Iyer versus West Indies is a major trump pick and grand league के captain vice captain option. Prasidh Krishna भी काफ़ी अच्छा रोल अदा किए थे तीन विकेट के साथ। मोहम्मद सिराज तीन विकेट निकाले थे, ठीक है। निकोलस पूरन 34 किए थे, अल्जारी जोसेफ 29 रन्स और दो विकेट, ये दो विकेट बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आया था डेथ ओवर में, ठीक है। जेसन होल्डर चार विकेट निकाले थे, हेडन वॉल्श दो विकेट निकाले थे। अब देखिए नेक्स्ट मैच जो खेला गया था नाइन्थ फरवरी 2022 को, यहाँ पे सूर्य कुमार यादव, इंडिया ने बैटिंग फर्स्ट किया था, सूर्य कुमार यादव का परफॉर्मेंस आया था 64 रन्स के साथ। दीपक हुड्डा 29 रन्स और एक विकेट निकाले थे। युजवेंद्र चहल 11 नॉट आउट और एक विकेट। प्रसिद्ध कृष्णा का नाम आपको फिर से दिखेगा जो कि चार विकेट निकाले थे गुच्छे में, ठीक है। शार्दुल ठाकुर दो विकेट, सिराज एक विकेट। यहाँ पे शमारा ब्रुक्स का नाम आपको दिखेगा जो कि 44 रन्स किए थे। अकील हुसैन ठीक ठाक बैटिंग भी कर लिए थे, बॉलिंग से 10 ओवर डाल के एक विकेट निकाले थे। शे होप 27 किए थे, ब्रेंडन किंग सिर्फ 18 कर पाए थे। Alzarri Joseph again death over में बॉलिंग फर्स्ट करते हुए दो विकेट निकाले थे। जेसन होल्डर का एक विकेट रहा था। उसके पहले सिक्स फरवरी इसी साल को मैच खेला गया था, 176 फॉर 10 वेस्ट इंडीज़ को ऑल आउट कर दिया था एंड इंडिया आसानी से टारगेट को चेस किया था। अब जब वेस्ट इंडीज़ बैट फर्स्ट किया, जेसन होल्डर का बैटिंग से परफॉर्मेंस आया, निकोलस पूरन 18 कर पाए सिर्फ, ब्रेंडन किंग सिर्फ 13 कर पाए, अल्जारी जोसेफ यहाँ पे भी दो विकेट निकाल के चले गए, ठीक है। अकील हुसैन एक विकेट, रोहित शर्मा चेस करते हुए 60 किए थे, सूर्य कुमार यादव का नाम आपको फिर से दिखेगा जो कि 34 नॉट आउट किए थे, ईशान किशन 28 किए थे, दीपक हुड्डा 26 नॉट आउट किए थे, युजवेंद्र चहल चार विकेट कब निकाले, सेकंड इनिंग में बॉलिंग नहीं, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करते हुए, ठीक है। प्रसिद्ध कृष्णा दो विकेट फिर से निकाले, तो प्रसिद्ध कृष्णा भी आपके लिए ग्रैंड लीग की differential captain vice captain option बिल्कुल बनते हैं श्रेयस अय्यर के साथ साथ, ठीक है। मोहम्मद सिराज एक विकेट। उसके पहले ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर 2019 को एक मैच खेला गया, यहाँ पे इंडिया चेस करते हुए जीता था, काफ़ी लंबा चौड़ा टारगेट था, ठीक है। निकोलस पूरन बैटिंग फर्स्ट करते हुए 89 किए थे, शे होप 42, अल्जारी जोसेफ फिर से एक विकेट, जेसन होल्डर फिर से एक विकेट, शार्दुल ठाकुर 17 नॉट आउट और एक विकेट। उसके पहले 18 दिसंबर 2019 को एक मैच खेला गया जहां पे इंडिया बैट फर्स्ट करते हुए 387 फॉर 5 किया, जहां पे श्रेयस अय्यर का नाम आपको फिर से दिखेगा 53 रन्स के साथ, और वेस्ट इंडीज़ 280 पे ऑल आउट हो गए थैंक्स टू शाई होप जो कि 78 किए थे, निकोलस पूरन 75 किए थे। तो ये दो बैटर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं स्पेशली वेस्ट इंडीज़ की तरफ से, और अल्जारी जोसेफ जो कि कंटिन्यूसली एक से दो विकेट निकाल के आपको दिए ही हैं हेड टू हेड मैचेस में, ठीक है। तो टॉप परफॉर्मर्स कौन कौन हो गए जब जब ये दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं। वेस्ट इंडीज़ के तरफ से शे होप इंडिया के अगेंस्ट 19 इनिंग में बैटिंग किए हैं, 733 रन्स किए हैं ओडीआई मैचेस में, एवरेज 45.8 का। जेसन होल्डर 21 इनिंग में 450 रन किए हैं 26 के एवरेज से, तो बैटिंग से भी ठीक ठाक कंट्रीब्यूशन जेसन होल्डर का आ ही जाता है, ठीक है। रोवमैन पावल 44.6 का एवरेज रखते हैं, 11 इनिंग में 402 रन कर चुके हैं इंडिया के अगेंस्ट। निकोलस पूरन 9 इनिंग में 354 रन कर चुके हैं, 44.2 का एवरेज रखते हैं। जेसन होल्डर बॉलिंग से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा किए हैं, 24 इनिंग में 23 विकेट निकाले हैं हेड टू हेड मैचेस में। अल्जारी जोसेफ 10 इनिंग में 16 विकेट निकाल चुके हैं दोस्त, काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो ये कुछ गिने चुने प्लेयर्स का नाम आपको बिल्कुल याद रखना है एंड अपने स्मॉल लीग के टीम में ट्राई करके चलने का कोशिश करना है। अब इंडिया के तरफ से हेड टू हेड मैचेस में 27 इनिंग में 844 रन्स शिखर धवन का, जिनका एवरेज है 32.4 का वर्सेस वेस्ट इंडीज़। श्रेयस अय्यर का 57.6 का एवरेज है, 6 इनिंग में 346 रन्स। ravindra jadeja जो कि नहीं है फिलहाल, यहाँ पे ravindra jadeja का नाम दो बार है, एक बार बैटिंग से एक बार बॉलिंग से। युजवेंद्र चहल 7 इनिंग में 13 विकेट निकाल चुके हैं versus West Indies in ODI matches, ठीक है।
अच्छा, इस सेक्शन में हम बात करेंगे कौन से कौन से प्लेयर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग एंड बॉलिंग करते हुए ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं एंड कौन से कौन से प्लेयर सेकंड इनिंग में बैटिंग एंड बॉलिंग करते हुए ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। जैसे कि कल रात का मैच अगर आपने खेला होगा वुमेंस वाला, मैंने वीडियो में भी बोला था एंड टेलीग्राम चैनल पे भी मैंने आपको याद दिलाया था कि कैथरीन ब्रंट बॉलिंग फर्स्ट करते हुए फ्रेश पिच पे कितना बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हैं और वो चार विकेट लेके गए थे। अगर आपने कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई किया था तो आप वन साइडेड जीते होंगे। तो इस सेक्शन से आपको ये चीज़ें पता चलता है। अब देखिए वेस्ट इंडीज़ की तरफ से Nicholas Pooran first batting second batting, first batting करते हुए अपने कैरियर में थर्टी रन्स किए हैं, एट्टी नाइन रन्स किए हैं, एटीन किए हैं। ये इंडिया के अगेंस्ट है हेड टू हेड मैचेस में, ठीक है। सेकेंड बैटिंग करते हुए इंडिया के सामने twenty eight, seventy five, forty two किए हैं, ट्वेंटी नाइन नॉट आउट किए हैं, थर्टी फोर। तो बैटिंग सेकेंड में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, बैटिंग फर्स्ट में भी ओडीआई मैचेस में इंडिया के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। शे होप का देखेंगे, फर्स्ट बैटिंग करते हुए fifty one, thirty two, forty two, ninety five, twenty five. Batting second में eighty one, one twenty three not out, seventy eight, one zero two not out, यहाँ पे ट्वेंटी फोर। तो बैटिंग सेकंड करते हुए इनका बड़ा बड़ा पारी आया है, ये बात आपको ध्यान रखना है in comparison to batting first. Shamarh Brooks batting second किए हैं दो बार, एक बार फोर्टी फोर तो एक बार ज़ीरो। बैटिंग फर्स्ट करते हुए बारह रन किए हैं सिर्फ, ठीक है। जेसन होल्डर जब जब first batting and second bowling किए हैं कुछ ऐसा परफॉर्मेंस दिए हैं, fifty seven run zero wicket, ग्यारह run पाँच wicket, thirty six run zero wicket, thirty eight run zero wicket, thirty two run दो wicket, twenty five run zero wicket, seven run एक wicket, fifty seven run zero wicket. तो काफ़ी अच्छे बैटिंग से भी परफॉर्मेंस दिए हैं एंड बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस दिए हैं। बट बॉलिंग फर्स्ट जब जब किए हैं एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट, यहाँ पे चार विकेट निकाले हैं। तो एक बार चार विकेट, बाकी बार एक से दो विकेट ही निकाल के आपको दिए हैं और यहाँ पे रन्स भी आपको ज़्यादा नहीं दिखेंगे। तो जेसन होल्डर को batting first and second bowling करते हुए हम ज़्यादा प्रेफर करेंगे, ठीक है। अकील हुसैन एक ही बार सेकेंड बॉलिंग किए हैं, एक विकेट निकाले हैं। फर्स्ट बॉलिंग करते हुए एक विकेट और थर्टी फोर रन्स किए हैं। अल्जारी जोसेफ जब जब फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग डाले हैं, देखिए दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट प्लस ट्वेंटी नाइन रन्स, यहाँ पे दो विकेट प्लस सेवन रन। तो फर्स्ट बॉलिंग में क्योंकि डेथ ओवर्स में आते हैं, दो से तीन विकेट निकाल के आपको दे सकते हैं। सेकंड बॉलिंग जब जब किए हैं तब भी विकेट निकाले हैं, बट एक आधा विकेट निकाले हैं, एक विकेट, एक विकेट, यहाँ पे सिर्फ दो विकेट निकाले हैं, ठीक है। ब्रेंडन किंग का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं रहा है दोनों ही इनिंग में। सेकंड बॉलिंग किए हैं एक बार थर्टीन किए हैं, फर्स्ट बॉलिंग में सॉरी सेकंड बैटिंग में एक बार 18 और एक बार 14 और फर्स्ट बैटिंग में एक बार 13 किए हैं। ये तो बॉलर है ही नहीं, ठीक है। बाकी नीचे कीमो पॉल आपको दिख जाएंगे जो कि सेकंड बॉलिंग में एक बार तीन विकेट निकाले हैं, बट फर्स्ट बॉलिंग जब जब किए हैं एक विकेट और 46 रन्स, दो विकेट, एक विकेट। तो कीमो पॉल को सेकंड बैटिंग में एंड फर्स्ट बॉलिंग करते हुए आपको ज़्यादा प्रेफर करना है। रोवमन पावल देखिए फर्स्ट बैटिंग जब जब किए हैं 31, 22, 16, कुछ खास नहीं रहा है। सेकंड बैटिंग में एक 30 आया है, बाकी एक 18 आया है, बाकी एक एक रन का इनिंग खेले थे, ठीक है। नीचे और कोई खास नहीं है। अब इंडिया के बारे में बात कर लेते हैं। इंडिया से शिखर धवन फर्स्ट बैटिंग करते हुए 11, 11, 69, 35, 35, 63, तो कुछ डिसेंट इनिंग्स भी आया है और कुछ फ्लॉप्स भी रहे हैं, एक रन, दो रन, अंडर टेन रन्स के साथ। सेकेंड बैटिंग में 51, 102 not out, 119, 68, 35, 36। तो सेकेंड बैटिंग में इनका चलने का चांसेस जो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, आप देख ही सकते हैं। उसी के साथ साथ लंबा इनिंग भी ये सेकेंड इनिंग में ज़्यादा खेलते हैं। युजवेंद्र चहल का देखेंगे तो सेकंड बॉलिंग करते हुए एक बार एक विकेट, एक बार दो विकेट निकाले हैं एंड फर्स्ट बॉलिंग करते हुए देखिए तीन विकेट, चार विकेट, एक विकेट, एक विकेट। तो फर्स्ट बॉलिंग हो या सेकंड बॉलिंग, युजवेंद्र चहल आपके टीम में होना ही चाहिए एंड कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप ट्राई कर सकते हैं। दीपक हुड्डा देखिए second bowling and first batting करते हुए 29 रन और एक विकेट, और जब second batting and first bowling किए हैं 26 not out, दोनों बार ही बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिए हैं। अब बॉलिंग का डिपेंड करता है इस मैच में इनको कितना ओवर्स बॉलिंग करने को मिलेगा, ठीक है। श्रेयस अय्यर देखिए फर्स्ट बैटिंग जब जब किए हैं वेस्ट इंडीज़ के सामने 71, 70, 53 एंड 80, मतलब खतरनाक रिकॉर्ड है। सेकेंड बैटिंग में एक बार फ्लॉप हुए हैं, बाकी एक बार 65 किए हैं, ठीक है। ईशान किशन सिर्फ एक ही इनिंग खेले हैं जहां पे उन्होंने सेकंड इनिंग में बैटिंग किया था, 28 किया था 36 बॉल्स पे। प्रसिद्ध कृष्णा का भी रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, सेकंड बॉलिंग करते हुए तो और भी ज़्यादा खतरनाक, चार विकेट एंड तीन विकेट और फर्स्ट बॉलिंग में दो विकेट। अक्षर पटेल सेकंड बॉलिंग में एक ही इनिंग में बॉलिंग किए हैं, दो विकेट निकाल चुके हैं। बाकी मोहम्मद सिराज जो कि सेकंड बॉलिंग किए हैं, एक विकेट एंड तीन विकेट, फर्स्ट बॉलिंग में सिर्फ एक विकेट। शार्दुल ठाकुर सेकंड बॉलिंग करते हुए एक विकेट एंड दो विकेट, ठीक है। हालांकि फर्स्ट बॉलिंग में देखेंगे सिर्फ एक ही विकेट निकाले हैं, सेकंड बॉलिंग में ज़्यादा इफेक्टिव रहे हैं बैटिंग फर्स्ट करते हुए, ठीक है। सूर्य कुमार यादव फर्स्ट बैटिंग जब जब किए हैं एक बार 64 तो एक बार 6 रन पे आउट हो गए हैं। सेकेंड बैटिंग करते हुए 34 not out किए हैं। अच्छा, बात कर लेंगे वेस्ट इंडीज़ का स्क्वाड के बारे में एंड इनके प्रोबेबल 11, हर एक प्लेयर के रीसेंट फॉर्म भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। काइल मायर्स के साथ शे होप ओपनिंग करने चाहिए, right hand left hand combination maintain रहता है। रीसेंट फॉर्म देखेंगे काइल मायर्स का यहाँ पे 17, 10, 55 किए हैं, बट उसके पहले 146, यहाँ पे दो विकेट, यहाँ पे सात रन दो विकेट, तो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। राइट आर्म मीडियम फास्ट बॉलिंग डालते हैं।
शे होप इनका तरफ से विकेट कीपर बैटर हैं जो कि काफ़ी कंसिस्टेंटली वनडे फॉर्मेट में परफॉर्मेंस किए हैं, बट लेटली दो run, eighteen run, zero run, twenty one run ऐसा इनका रिसेंट फॉर्म रहा है, ठीक है। बाकी Shamarh Brooks right hand batter and leg break bowler, हालांकि बॉलिंग ज़्यादा नहीं डालते। रिसेंट फॉर्म चार पाँच thirty three twelve zero eighteen ऐसा इनका रिसेंट फॉर्म रहा है, ठीक है। बट ये काफ़ी स्टेबल बैटर है। अगर आप मुझसे पूछेंगे इस टीम से दो स्टेबल बैटर कौन है जो कि इनिंग को एंकर कर सकते हैं, एक शे होप हो गए और एक शमारा ब्रुक्स हो गए, जो कि गैप्स गैप्स में फाइंड करके सिंगल्स निकाल सकते हैं एंड उसके साथ साथ इनिंग को एंकर करके आगे लेके जा सकते हैं। मतलब ये दोनों प्लेयर ना मारधाड़ वाले प्लेयर हैं नहीं, मारधाड़ वाले प्लेयर हैं इनके कैप्टन निकोलस पूरन, जो कि रिसेंट फॉर्म देखेंगे 73 रन्स एक विकेट निकाले हैं। रिसेंटली ये बॉलिंग भी डाल रहे हैं राइट आर्म ऑफ ब्रेक, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है और इसीलिए बहुत ही बढ़िया सीवीसी का ऑप्शन बन जाते हैं। रोवमन पावल आपके लिए सीधे सीधे ग्रैंड लीग के पिक बन जाएंगे, जो जिनका रीसेंट फॉर्म उतना खास नहीं रहा है, बट अगर टिक गए ना तो काफ़ी लंबा खेल सकते हैं। लंबा इन द सेंस कि काफ़ी ताबड़तोड़ वाले इनिंग्स खेल सकते हैं। 25 से 30 बॉल भी इनको खेलने को मिल गए तो ये आपको 45 टू 50 रन्स बना के दे सकते हैं मिनिमम। उनके जगह केसी कार्टी को भी मौका दिया जा सकता है, ये टीम मैनेजमेंट के ऊपर होगा, ठीक है। ब्रेंडन किंग नीचे बैटिंग करेंगे मेरे हिसाब से, रिसेंट फॉर्म इनका भी कुछ खास नहीं रहा है। यहाँ पे जी मोटी जो रिसेंटली वर्सेस बांग्लादेश सीरीज़ खेला जा रहा था, वहाँ पे स्पिनर्स का बोलबाला काफ़ी ज़्यादा रहा था एंड यहाँ पे जी मोटी काफ़ी बेहतरीन left arm orthodox spin bowling का मुजाहरा करते हुए यहाँ पे चार विकेट निकाले, यहाँ पे एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट आप देख ही सकते हैं। उसके पहले भी विकेट्स में रहे हैं, थर्टी सेवन रन दो विकेट, बारह रन दो विकेट, दो विकेट, एक सौ दस रन दो विकेट। डोमेस्टिक मैचेस में आठ रन चार विकेट, फोर्टी नाइन रन तीन विकेट, यहाँ पे भी दो विकेट। तो इनको बैटिंग करना भी ठीक ठाक आता है, डोमेस्टिक सर्किट में मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, प्लस बॉलिंग से तो विकेट्स निकाल ले ही वाले हैं इस मैच में, तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। जेसन होल्डर रीसेंट फॉर्म देखेंगे, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तेरह रन और तीन विकेट, कुछ ऐसा परफॉर्मेंस आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे 16 रन और दो विकेट और यहाँ पे 8 रन और दो विकेट। तो ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। Jason Holder needs no introduction, safe captain vice captain pick भी आपके लिए हो सकते हैं। अल्जारी जोसेफ रिसेंट फॉर्म देखेंगे, एक विकेट जीरो विकेट, बट उसके पहले चार मैचेस में तीन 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 विकेट निकाले हैं, ठीक है। उसके पहले दो मैचेस में दो दो विकेट निकाले हैं, तो काफ़ी अच्छा रिसेंट फॉर्म है अल्जारी जोसेफ का। Differential captain vice captain option आपके लिए हो, होना चाहिए, ठीक है। अब Keemo Paul and Romario Shepherd दोनों ही सेम टाइप के प्लेयर हैं, थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेंगे, हिटिंग कर लेते हैं और दोनों ही फुल ओवर्स बॉलिंग करते हैं, काफ़ी अच्छा वेरिएशन एंड कटर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। कीमो पॉल का रिसेंट फॉर्म देखेंगे, छः रन, पच्चीस run, zero wicket, zero wicket, इक्कीस रन, दो विकेट।
20 रन और 6 विकेट, ठीक है। यहाँ पे 73 रन और 3 विकेट, तो काफ़ी अच्छा रीसेंट फॉर्म है। फिलहाल के लिए इन दोनों में से जो भी खेलेगा अब बिल्कुल अपने हिसाब से ट्राई कर सकते हैं, आइदर रोमारियो शेफर्ड और Keemo Paul. Akeal Hosein left arm orthodox spinner है, सेकेंड इनिंग में ज़्यादा अच्छा करते हैं। लास्ट 10 मैचेस का रिकॉर्ड देखेंगे, 0 विकेट, 0 विकेट, 1 विकेट। पिछले 3 मैच में सिर्फ एक ही विकेट मिला है इनको। उसके पहले 0 विकेट, 1 विकेट, यहाँ पे 60 रन्स और 1 विकेट, 14 रन और 3 विकेट। तो उसके पहले परफॉर्मेंस देखिए कितना अच्छा कर रहे थे, बट पिछले 4 मैचेस का उठा के देखेंगे जहाँ पे 0 विकेट, 0 विकेट, 1 विकेट और 3 विकेट मिला है इनको, ठीक है। बेंच में केसी कार्टी जो कि मिडिल ऑर्डर संभाल सकते हैं, recent form with the bat काफ़ी अच्छा रहा है, तो आपके लिए डिफरेंशियल ग्रैंड लीग पिक हो जाएंगे। जेडन सील्स जो रिसेंटली टेस्ट मैचेस में 3-3 विकेट निकाले हैं वो भी काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लाइन एंड लेंथ को पकड़ के ये बॉलिंग करते हैं। रोमारियो शेफर्ड का भी रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, ये और कीमो पॉल के बीच में कोई एक ही खेलेगा, ठीक है। और हेडन वॉल्स जूनियर जो कि लेग ब्रेक बॉलर हैं, रिसेंट फॉर्म 2 विकेट, 0 विकेट, 2 विकेट, 1 विकेट। तो पिछले 4 मैचेस में ये 5 विकेट निकाल चुके हैं। उसके पहले दोनों मैचेस में फ्लॉप गए थे, उसके पहले 2 1 1 1 करके विकेट निकाले हैं। अच्छा, इंडिया का स्क्वाड देखेंगे, उनका playing 11 and batting order. तो इंजरी कंसर्न है ravindra jadeja जो सीरीज़ से ही आउट हो चुके हैं, एंड kl Rahul भी नहीं खेलेंगे इस सीरीज़ में, ठीक है। अब इनका प्रोबेबल 11 कैसा दिखता है, जहाँ पे शिखर धवन के साथ शुभमन गिल ओपनिंग करने चाहिए मेरे हिसाब से। अब शुभमन गिल के जगह ना ऋतुराज गायकवाड़ को भी मौका दिया जा सकता है, बट फर्स्ट मैच में मुझे लगता है शुभमन गिल को मौका देना चाहिए। जहाँ पे रोहित शर्मा नहीं है, विराट कोहली नहीं है, kl Rahul भी नहीं है, वहाँ पे शुभमन गिल क्योंकि टेस्ट जो टीम है उसका रेगुलर मेंबर है, उस हिसाब से इनको मौका मिलना चाहिए। शुभमन गिल का रिसेंट फॉर्म देखेंगे 17 4 21 21 38 38 62, ऐसा इनका रिसेंट फॉर्म रहा है। और शिखर धवन का लास्ट 10 मैचेस का परफॉर्मेंस देखेंगे 1 9 31 not out, 39 13 21 12 62 not out, 5 and 88 not out. तो पिछले जो 3 मैचेस खेले हैं ऐसा परफॉर्मेंस किए हैं। संजू सैमसन का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है, 0 38 77। तो मैं बोलूँगा आप इनको बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं अगर ये विकेट कीपिंग ड्यूटी संभालते हैं। प्लेइंग 11 आने के बाद तो आपको पता चल ही जाएगा कौन विकेट कीपर है, ईशान किशन है या संजू सैमसन है। अगर ईशान किशन खेल रहे हैं तो वो भी विकेट कीपिंग कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मैं संजू सैमसन को बिल्कुल प्रेफर करूँगा जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करेंगे plus wicket keeping. Surya Kumar Yadav middle order को संभालेंगे इस मैच में, काफ़ी अच्छे ये रीसेंट फॉर्म से आ रहे हैं, आपको पता ही होगा इंग्लैंड के सामने बेहतरीन परफॉर्मेंसेस किए हैं, ठीक है। दीपक हुड्डा जब जब इनको मौका मिला है विद द बैट बेहतरीन परफॉर्मेंस किए हैं। अब सामने लेफ्ट हैंड बैटर्स कौन कौन हैं, उनके सामने इनको right arm off break bowler के हिसाब से भी यूज़ किया जा सकता है, जैसे कि निकोलस पूरन हो गए, उनके सामने इनको बिल्कुल लाया जा सकता है एज अ प्लेयर मैचअप, ठीक है। बाकी श्रेयस अय्यर जो कि काफ़ी नीचे बैटिंग करेंगे इस मैच में, 28, 15, 19, अगर अर्ली कोलैप्स हो गया बाई एनी चांस, जैसे कि अल्जारी जोसेफ हो गए या फिर जेसन होल्डर हो गए, वो शुरुआत में 2-3 विकेट अगर जल्दी ले लिए ना तो श्रेयस अय्यर का हेड टू हेड रिकॉर्ड तो पता ही है आपको कैसा है, आपके लिए बहुत ही अच्छे ट्रम्प पिक हो जाएंगे ग्रैंड लीग के हिसाब से, ठीक है। अक्षर पटेल लास्ट 10 मैचेस का रिकॉर्ड देखेंगे कुछ खास नहीं रहा है, ठीक है, बट सामने राइट हैंड बैटर्स बहुत ज़्यादा है, तो उस हिसाब से अक्षर पटेल का प्लेयर मैचअप काफ़ी ज़्यादा बनता है। अगर पिच में ग्रिप एंड टर्न हुआ, अक्षर पटेल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी शार्दुल ठाकुर जो कि अपने कटर्स के वजह से जाने जाते हैं, थोड़ा बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। डेथ ओवर में अर्शदीप के साथ शार्दुल ठाकुर बिल्कुल डाल सकते हैं, ठीक है। प्रसिद्ध कृष्णा का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, आप देख ही सकते हैं, पर मैच में एक आधा विकेट तो आपको निकाल के दे ही रहे हैं। युजवेंद्र चहल रिसेंट फॉर्म बहुत ही बेहतरीन, पिछले 2 मैचेस में 7 विकेट निकाले हैं, उसके पहले 0 विकेट, फिर 3 मैचेस में दो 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 विकेट, उसके पहले 1 2 3, तो काफ़ी अच्छे रिसेंट फॉर्म से चल रहे हैं। आपके लिए differential captain vice captain option, क्योंकि आपको भी पता है कि लगभग वेस्ट इंडीज़ का ऑल आउट होना तय है, ठीक है। बेंच में मेरे हिसाब से यहाँ पे मोहम्मद सिराज आपको दिखेंगे, जो कि पिछले 2 मैचेस में 6 विकेट निकाले हैं, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। ravindra jadeja फिलहाल नहीं है। ईशान किशन को अगर मौका मिलेगा, सीधे सीधे शुभमन गिल के जगह मौका मिलेगा, जो मैंने प्लेइंग 11 दिखाया है वहीं पे, ठीक है। बाकी ईशान किशन अगर खेलेंगे तो विकेट कीपिंग ड्यूटीज़ भी कर सकते हैं, शायद संजू सैमसन उस टाइम पर ना करे, या फिर संजू सैमसन के जगह भी ईशान किशन को मौका दिया जा सकता है, जिनका रिसेंट फॉर्म आप खुद ही देख सकते हैं, 34, 76, 48 किए हैं, उसके पहले 54 भी किए हैं, ठीक है। ऋतुराज गायकवाड़ का रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं रहा है, जैसे कि आप खुद ही देख सकते हैं, एक 57 के अलावा और एक 53 के अलावा कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं पिछले 10 इनिंग में। आवेश खान एक विकेट, 2 विकेट, पिछले 2 इनिंग में 3 विकेट निकाले हैं, उसके पहले एक 4 विकेट भी निकाले थे, ये सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए आया था। तो आवेश खान सेकंड इनिंग में ज़्यादा डेडली होते हैं, आईपीएल में भी हमने यही नोटिस किया था। अच्छा, विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे, दो ऑप्शंस आपको क्लियर कट दिखेंगे। शे होप तो खेलेंगे ही वेस्ट इंडीज़ के तरफ से, आइदर यहाँ पे ईशान किशन को मौका मिलेगा और संजू सैमसन, वो टीम मैनेजमेंट के ऊपर है। टॉस के बाद हमको पता चल जाएगा, जिसके बाद हमारे पास काफ़ी ज़्यादा समय होंगे अपने टीम को चेंज करने के लिए। फ़िलहाल के लिए हम क्या करेंगे, शे होप के साथ यहाँ पे संजू सैमसन को लेके चलेंगे, जो रिसेंटली काफ़ी अच्छे टच में लगे हैं मुझे, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में आएंगे, यहाँ पे शिखर धवन आपके लिए फर्स्ट पिक होंगे जो कि ओपनिंग करेंगे। निकोलस पूरन क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, इसलिए हम नहीं छोड़ सकते इनको, ठीक है। अब बैटिंग फर्स्ट हुआ इंडिया का तो सूर्य कुमार यादव को हम लेने का बिल्कुल कोशिश करेंगे, नहीं तो एज ए डिफरेंशियल पिक आप दीपक हुड्डा को ले सकते हैं जो कि part time right arm off break भी डाल सकते हैं एंड उसी के साथ साथ बैटिंग से काफ़ी बढ़िया कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं इस मैच में, ठीक है। श्रेयस अय्यर का सिर्फ बारह परसेंट का सिलेक्शन है। अब देखिए हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इनके बैटिंग ऑर्डर के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा कि इनको नंबर तीन पे खिलाया जाता है या चार पे या फिर नीचे नंबर छः पे, तो उसी के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा क्योंकि जितना नीचे बैटिंग करेंगे उतना कम बॉल्स खेलने का मौका शायद से इनको मिल सकता है। अगर कम बॉल्स खेलने का मौका मिलेगा तो ये बढ़िया बैटिंग या फिर बढ़िया रन्स बना के कैसे आपको दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ग्रैंड लीग के प्लेयर आपके लिए ऋतुराज गायकवाड़ भी बन जाएंगे, जिनका रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, बट इस मैच में एंड इस सीरीज़ में मुझे कहना चाहिए जितना भी मौका इनको मिलेगा ये उन मौक़ों को भुना के काफ़ी अच्छा पारी खेल के आपको दे सकते हैं एंड ख़ुद को प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे, ravindra jadeja 70 परसेंट सिलेक्टेड तो है बट ये नहीं खेलेंगे, ठीक है। जेसन होल्डर हमारे लिए डिफ़ॉल्ट पिक हो जाएंगे जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन देंगे। ग्रैंड लीग में आपके लिए अक्षर पटेल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकते हैं, जैसा कि हमने बोला कि सामने राइट हैंड बैटर ज़्यादा है। काइल मायर्स को टॉप ऑर्डर में और निकोलस पूरन को मिडिल ऑर्डर में अगर आप छोड़ देंगे ना, ये दोनों लेफ्ट हैंड बैटर के अलावा सारे के सारे राइट हैंड बैटर हैं और अक्षर पटेल का क्लियर कट मैचअप बनता है उनके साथ। कीमो पॉल थोड़ा बहुत बैटिंग एंड डेथ ओवर में बॉलिंग डाल सकते हैं, ये और रोमारियो शेफर्ड में से शायद से कोई एक ही खेलेगा, ठीक है। बाकी बॉलिंग सेक्शन में चलेंगे, Yuzvendra Chahal head to head record के हिसाब से हमारे मस्ट पिक में आ जाते हैं एंड उसी सेम कारण के चलते अल्जारी जोसेफ भी हमारे टीम में सीधे सीधे आ जाते हैं। प्रसिद्ध कृष्णा सिर्फ तेरह परसेंट इनका परसेंटेज है सिलेक्शन का, बट मैं बोलूँगा अपने टीम में ज़रूर से रखिएगा क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के सामने ही इनका डेब्यू हुआ था और बेहतरीन परफॉर्मेंसेस किए थे एंड उसी के वजह से अभी भी इनको सिलेक्ट किया जा रहा है। मोहम्मद सिराज रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, स्पेशली स्विंग बॉलिंग से ओपनर्स को दिक्कत दे सकते हैं। अगर आप इनको अपने टीम में रख रहे हैं तो वेस्ट इंडीज़ के ओपनर्स अपने टीम में मत रखिएगा या फिर टॉप तीन में से किसी दो बैटर को छोड़ के आप बिल्कुल जा सकते हैं। अकील हुसैन बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंसेस किए हैं लेटली, बट रिसेंट फॉर्म देखेंगे पिछले तीन से चार मैचेस का कुछ खास विकेट नहीं निकाल पाए हैं, बट इनका यूएसपी वही है कि ये थोड़ा बहुत बैटिंग भी करके आपको दे सकते हैं और पच्चीस से तीस रन बना के आपको दे सकते हैं एक से आधा विकेट निकालने के साथ साथ। इसीलिए अकील हुसैन को मैं फ़िलहाल के लिए लूँगा।
अर्शदीप सिंह यहाँ पे अगर खेलेंगे सीधे सीधे हमारा टीम में आ जाएंगे। अगर अर्शदीप सिंह के जगह आवेश खान को मौका मिलता है ये हमारे टीम में आ जाएंगे। वो टॉस के ऊपर डिपेंड करेगा एंड प्लेइंग इलेवन आउट होने के बाद हम डिसाइड करेंगे कि कौन से प्लेयर खेल रहे हैं, वो देखने के बाद कि आवेश खान खेल रहे हैं या फिर अर्शदीप सिंह, जो भी खेलेंगे सीधे सीधे हमारे टीम में आ जाएंगे, ठीक है। फ़िलहाल के लिए सेफ़ जाने के लिए हम सूर्यकुमार यादव को ले लेते हैं और हमारा टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बन जाता है, जहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन पिक आप मुझसे पूछेंगे ना, तो यहाँ पे हम देंगे कैप्टन पिक दीपक हुड्डा को। अब डिपेंड करेगा दीपक हुड्डा कहाँ पे बैटिंग कर रहे हैं। अगर मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे तब तो इनको सीवीसी नहीं देंगे। अगर नंबर तीन पे मौका मिला तो बिल्कुल हम इनको as a captain vice captain try कर सकते हैं, क्योंकि सामने दो लेफ्ट हैंड बैटर भी हैं जिनके सामने इनको यूज़ किया जा सकता है। वाइस कैप्टन में फ़िलहाल के लिए जेसन होल्डर को दूंगा। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जेसन होल्डर को कैप्टन देके वाइस कैप्टन आप सूर्य कुमार यादव को ट्राई कर सकते हैं। अगर इनको नंबर तीन पे भेजा गया तो वो पूरा का पूरा चीज़ बैटिंग ऑर्डर के ऊपर डिपेंड करेगा। Differential captain vice captain pick मैं बोलूँगा यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा होने वाले हैं एंड युजवेंद्र चहल होने वाले हैं। आप इनको कैप्टन देके वाइस कैप्टन इनको भी ट्राई कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है। यहाँ पे और एक ऑप्शन है अल्जारी जोसेफ, स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हुए करे तो काफ़ी अच्छे सीवीसी ऑप्शन ये भी होने वाले हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि दो विकेट ऑन एन एवरेज तो ये निकाल ही लेते हैं इंडिया के अगेंस्ट, प्लस बैटिंग से भी 20 से 25 रन बना के ये ज़्यादातर केसेस में आपको दे ही देंगे। तो काफ़ी अच्छे सीवीसी ऑप्शन ये भी होने वाले हैं। इन सारे ऑप्शंस के ऊपर ना ज़्यादा किसी का ध्यान नहीं होगा, सभी का जेसन होल्डर, शिखर धवन होने वाले हैं या फिर स्काई होने वाले हैं as captain vice captain. But आपको क्या करना है, यहाँ पे ये तीनों प्लेयर्स के ऊपर स्पेशल अटेंशन देना है इंडिया वेस्ट इंडीज़ मैच में। कैप्टन पिक आप सेफ होल्डर के साथ जा सकते हैं, उस पर दिक्कत नहीं है, बट वाइस कैप्टन आप थोड़ा सा रिस्क लेके इन प्लेयर्स के ऊपर स्पेशल अटेंशन देके ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। फाइनल अपडेट मिलेगा आपको हमारे Telegram चैनल पे, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में एकदम ऊपर जो पिन किया हुआ कमेंट है वहाँ पे लिंक मिलेगा, उस लिंक से डायरेक्टली आप जुड़ सकते हैं। बाकी ये फाइनल कॉम्बिनेशन नहीं है, मैं जस्ट आपको एक समझाने के लिए कॉम्बिनेशन बना के दिखा रहा हूँ, बाकी फाइनल अपडेट आपको वहीं पे मिल जाएगा।